आज के समय में लोग लगातार रील बनाने के शौकीन हो रहे हैं और रील बना रहे हैं, जिसकी वजह से कई लोगों की जान जा रही है, कई घटनाएँ लगातार सामने आ रही है। इसी को लेकर आज हम बात करने आए हैं साइकोलॉजी के स्पेशलिस्ट डॉक्टर सत्यकांत त्रिवेदी जी से। आज उनसे हम बात करेंगे, तो जिनसे जानेंगे कि लगातार इस तरीके की घटनाएँ क्यों हो रही हैं और इसके पीछे का साइकोलॉजी क्या है। तो सर, जिस तरीके से ये घटनाएँ हो रही हैं, इसको लेकर आप क्या कहेंगे? लोगों के बीच में जो लगातार इस तरीके से घटनाएँ घट रही हैं, लोगों की डेथ हो रही है। अभी कुछ दिन पहले maharashtra की एक इन्फ्लुएंसर थी जिनकी मौत हो गई सिर्फ रील बनाने के चक्कर में, तो इसके पीछे की साइकोलॉजी क्या है?
देखिए, इंपॉर्टेंट बात ये है कि ज्योति, ये सिर्फ एक रील नहीं है, ये नशे का एक छोटा और गंभीर पाउच है। हमारे ब्रेन में एक रिवॉर्ड सेंटर होता है जहाँ पर डोपामीन नाम के न्यूरोकेमिकल के सिक्रीशन की वजह से हमें अच्छा लगता है। प्राकृतिक रूप से बात करें तो फूड, सेक्स और अचीवमेंट से वो सेंटर एक्टिवेट होता है और उसमें रिवॉर्ड सेंटर एक्टिवेशन से हमें बेहतर फील होता है। कमोबेश नशे के जो पदार्थ हैं या जो मोबाइल का यूज़ है, सोशल मीडिया का जो यूज़ है, उनसे भी वही रिवॉर्ड सेंटर एक्टिवेट होता है और तेज़ी के साथ में और हाई फ्रीक्वेंसी में और ज़्यादा बेहतर फील गुड कराता है। दूसरा जो सोशल फैक्टर है, जो सामाजिक फैक्टर है, रील का ज़माना है और जितना ज़्यादा ये छोटा होता जा रहा है, आप देखिए कि जो यूट्यूब का कंटेंट है, आप इस पर ध्यान दीजिए, क्रोनोलॉजी को समझिए, तो आपको देखने में आएगा कि जो पहले वीडियोस होते थे आधे घंटे के, 10 मिनट के, 15 मिनट के, 20 मिनट के, अब वो मिनट और सेकंड्स में आ गए हैं। अगर हम मीडिया की बात करें, अगर मैं आपसे कहूँ कि आपको कितने मिनट का वीडियो चाहिए, तो आप कहेंगे सर एक मिनट का पर्याप्त होगा। क्यों? क्योंकि जो डिमांड है वो छोटे की है, शॉर्ट वीडियोस की है। तो जितना ज़्यादा शॉर्ट होगा उतना ज़्यादा वो किक देता है। इसकी वजह से reels जो है वो प्रचलन में आ गई। दूसरी बात, ये सेलिब्रिटीज़ द्वारा भी बनाई जा रही है, बहुत सारा ये कई लोगों के पैसे कमाने का माध्यम भी बन रही है। तो बहुत सारे ऐसे फैक्टर्स हैं जिनकी वजह से reels बनाना एक ट्रेंड सा आ गया है जो कि काफ़ी घातक हो रहा है। अब बात आती है मौत की और जो खतरनाक स्टंट जो हो रहे हैं। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि ब्रेन के अपने एक अलग लिमिटेशन है। हम सुनते हैं कि जो ब्रेन है हमारा बड़ा कॉम्प्लेक्स होता है, इसमें बहुत पावर होती है, जबकि हकीकत यह है कि ब्रेन की लिमिटेशन है कि वो एक समय पर दो चीज़ों पर फोकस नहीं कर सकता। अगर मैं रील बना रहा हूं, मुझे लग रहा है कि ट्रेन मेरे ठीक बगल से निकले, मैं खाई के ठीक बगल में खड़ा हो जाऊं, तो उस समय मेरा ब्रेन का फोकस हो जाएगा कि मेरे चेहरे के एक्सप्रेशन क्या है, कितना निकट जा रहा हूं। ऐसे में ब्रेन का जो संतुलन वाला पार्ट है कि मेरे पैर कहाँ जा रहे हैं, मुझे कहाँ कितना पीछे मैं जा रहा हूं, ये ब्रेन नहीं समझ पाता, जिसकी वजह से ऐसी घटनाएं होती हैं। तो जो reels है उसमें बहुत सारे मनोवैज्ञानिक फैक्टर हैं, बहुत सारे सामाजिक फैक्टर हैं, जिसका मिला-जुला रूप हमें इतनी विभत्सता के रूप में दिखाई दे रहा है, जहाँ पर लोगों को अपनी जानें गंवानी पड़ रही हैं। और इसमें कहीं ना कहीं हमारी विवेकहीनता, हमारा सोशल मीडिया के प्रति गैर जागरूक रवैया ही रिस्पॉन्सिबल है, जिसकी वजह से हमें ये घटनाएँ देखने को मिल रही हैं।
तो क्या हम ये कह सकते हैं कि लोगों को जो ट्रेंड मिल रहा है, मतलब लगातार लोग ट्रेंड के पीछे भाग रहे हैं, तो सोशल मीडिया के जो व्यूज़ हैं, व्यूज़ को लेकर भी लोग परेशान होते हैं, तो इससे क्या मेंटली इम्पैक्ट भी पड़ता है?
दोनों चीज़ें हैं। जिन लोगों में ये डेफिसिट्स होती हैं, अटेंशन डेफिसिट होना, नॉवेल्टी सीकिंग होना, रातों रात प्रसिद्ध होने की चाहत जो होती है, वो ड्राइव करती है ऐसे reels बनाने में। दूसरा आर्थिक फैक्टर भी जुड़ जाता है, प्लस जो लाइक्स हैं, जो व्यूज़ हैं, वो हमें सेकेंडली गेन देते हैं। तो ये बेसिकली सोशल मीडिया की मार्केटिंग द्वारा फैलाया गया जाल है। हर सोशल मीडिया यूज़ कर रहा व्यक्ति, सोशल मीडिया जो भी है, जो इनके मुख्य हैं, यूट्यूब है, इंस्टाग्राम है, हम सब उनके कस्टमर हैं, हम सब उनके लिए काम कर रहे हैं। सारी की सारी संस्थाओं का एक उद्देश्य है कि विश्व का प्रत्येक जीवित व्यक्ति मोबाइल का उपयोग करे, सोशल मीडिया का यूज़ करे और उनका ग्राहक बने। हमें लगता है हमें व्यूज़ मिल रहे हैं, हमें लगता है हमें पैसे मिल रहे हैं, लेकिन ये कहीं ना कहीं उनका फैला फैलाया हुआ ट्रैप है। इसलिए सोशल मीडिया का या इंस्टाग्राम का जो भी ये यूज़ है, स्क्रीन का यूज़ है, अपने भले के लिए करना है। अगर हमने इसमें अपनी प्राथमिकताएँ डिसाइड नहीं करी तो आज नहीं तो कल हर घर में ऐसी समस्याएँ होंगी। जो जी भी रहे हैं इसके साथ में वो फ्रस्ट्रेटेड हैं, डिप्रेशन के शिकार हैं, उनको नींद नहीं आ रही है, वो लोगों से वैलिडेशन चाहते हैं, वैलिडेशन की ग्रीड उन्हें और ज़्यादा मानसिक रूप से परेशान करती है। इसलिए नई पीढ़ी काफ़ी ज़्यादा परेशान घूम रही है। हो सकता है उसने एकेडमिक अचीवमेंट बहुत ज़्यादा कर लिए हो सकता है उसके पैकेजेस करोड़ों में हों, लेकिन मन से वो अशांत है।
जी, अभी जैसा कि ये खबर आई थी कि एक 7th क्लास के बच्चे ने फांसी लगाने के लिए मतलब रील बनाया था उन्होंने, फांसी लगाकर, तो उनकी डेथ हो गई है। तो इसमें माँ-बाप को क्या ध्यान रखना चाहिए?
माँ बाप को तो सबसे पहला ध्यान रखना चाहिए कि खुद रील नहीं बनाएं। माँ बाप को सबसे पहला ध्यान ये रखना चाहिए कि खुद के मोबाइल के के यूज़ को रेगुलेट करें, क्योंकि शुरुआत जो है वो अपर लेवल से नीचे के लेवल पर जाती है। तो प्रॉब्लम जो है वो पेरेंट्स में है, इसलिए सोल्यूशन भी वहीं से सॉल्व होगा, आई I mean mean, वहीं से निकलेगा कि सबसे पहले उन्हें अपने सोशल मीडिया और मोबाइल के जो यूज़ हैं वो रेगुलेट करने होंगे। दूसरी बात, इसमें जितना ज़्यादा सनसनीखेज होता है उतना ज़्यादा Viral होने का चांस होता है। जो आपने फांसी की घटना बताई, तो इसमें अक्सर जो कोई आत्महत्या करना नहीं चाहता, यहाँ पर वो कन्वर्ट हो जाता है उसमें कहीं ना कहीं आत्महत्या में, जबकि ऐसा उद्देश्य नहीं होता। तो ज़रूरत है कि हम सोशल मीडिया के उपयोग के लिए जागरूकता लाएं ताकि हम उसको अपने भले के लिए यूज़ कर सकें। देखिए, टेक्नोलॉजी का यूज़ हम बंद नहीं कर सकते, लेकिन उसका उचित उपयोग ज़रूरी है ताकि हम अपने परिवार के लिए उत्पादक बन सकें, ऐसा नहीं कि वो मोबाइल ही मेरी ज़िंदगी का दुश्मन बन जाए।
जी, तो आज हमने जाना कि किस तरीके से आपको रील से बचना चाहिए और रील आपके दिमाग पे क्या इम्पैक्ट डाल रही है। तो अगर आप भी रील बनाने के शौकीन हैं तो इससे सावधान रहिए, अपनी जान को खतरे में डालकर रील मत बनाइए। कैमरामैन बिलाल के साथ मैं ज्योति तिवारी, द सूत्र, भोपाल।